अब बनाने जा रहे हैं मूली का पराथा कैसे बनता है यह रेश्पी को देखिए कि मैंने इस डिफरेंट तरीके से पराथा बनाया है तो मेरी रेश्पी पसंदा है तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू मूली का पराथा बनाने के लिए हमें चाहिए मूली मूली को मैंने ग्रेट कर लिया है ग्रेट करके उसका अच्छे से पाड़ी ने चोड़ लिया है यह मैंने वन गेजी लिये पराथे को तलने के लिए तेल एक बारी कटी हुई प्याज पांच चम्मत मैंने बेसन लिया है धनिया की पत्तियां कटी हुई, एक बारी कटी हुई हरी मिर्च, हाप टेबल स्पून, मस्टर्ड सीड, नमक स्वादनुसार लेंगे, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर, आदा चम्मच लाल मिर्च, और आटा मलने के लिए मैंने 125 ग्राम आटा लिया है तो आए रेस्पी को स्टार्ट करते हैं, मूली की स्टफिंग बनाते हैं, कडाई में 2 चम्मच तेल डाले, तेल को गरम कीजिये, तेल गरम हो गया है, मस्टर्ड सीड डालेंगे अब हरी मिर्च डालेंगे, अब हम प्याज चालेंगे, बारी कटी हुई, प्याज को हरिका हमेंंता हैं हैं वाक गूनना है अब हो मिसंे मूली डालेंगे ज crawbridge मूली को प्याद में अच्छी से मिस्क कर लेंगे तो हम ह抄 तरक के रखते हैं मूली को मैं 5 मिर्ट तरक दयके रखना है जिससे मूली हमारी हाप पक जाएगा जब तक मूली पक रेती हो तक हम प्hausना क्ऊ17 आटे में थोड़ा सा नमक मिलाएंगे, फाइं डालकर एक सॉप्ट दो तयार करेंगे, दो तयार करते से मैं एक बात का थ्यान रखना है कि हमें आटा टाइड नहीं मलना है, अगर आप टाइड दो मलेंगे तो पराठा फट जाएगा, इसलिए दो को सॉप्ट रखना है, दो लाल मिर्च पाउर डालेंगे, एक चम्मज नमक डालेंगे, वो सब को अच्छे से मिलाएंगे, वेशन और मसालों को हमने अच्छे से मिस कर लिया है, अब हम मिच्चर को 5 मेट के लिए ढखकर रख देंगे, जिससे अच्छे से पक जाए, इस्टफिंग हमारे तयार आटे में से थोड़ा सा तुकड़ा तोड़ेंगे और इसको एक गोल पेड़ा बनाएंगे और सुखा आटा उसके ऊपर लपेट के एक छोटा सा पराथा में राउंड शेप में बेलना है यह देखिए इस तरीके से अब हम इसमें स्टफिंग को भरेंगे यह देखिए एक च करने तबागरम करेंगे तबागर हुं गया है पराता जो हमने पराउटा पेल को युद ऑड़ कम फेली नें इसको ऊटो पलते हैं ड़ला के अब टेललाएंगे तेल को तरब साब एक इच्छ़न पलते ऐं के बादाने के नंशें हालने के ज़ смотрите हैं अभी आछ और लो यह स प्लेट लेंगे और उसमें पराटे को निकालेंगे, इसी तरीके से हम सारे पराटे बनाएंगे, इस्टप्ड मूली पराटा तेयार है, इसको आप दही के साथ या किसी रायते के साथ गरम-गरम परोसिए, अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आए तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले, थैंक्यू